Hello everyone, welcome to my channel Sony Fashion. आज की वीडियो में आप 6to8yearsgirls के लिए umbrella plazzo की cutting और stitching करना सीखेंगे। तो इस plazo को बनाने के लिए यहाँ पर मैंने 2 मीटर अस्तर और 2 मीटर जॉर्जेट फैब्रिक लिया है। तो सबसे पहले हम अपने अस्तर की cutting करेंगे। तो यहाँ पर मैंने अपने अस्तर को डबल फोल्ड में करके इस तरह से बिछा लिया है और ये मेरे कपड़े की ओपन वाली साइड है और ये मेरे कपड़े की फोल्डेड वाली साइड है। तो यहाँ पर मैं फोल्डेड वाली साइड को उठाते हुए इस तरह से कपड़े को फोल्ड कर लूँगी। तो यहाँ पर मैंने कपड़े को इस तरह से तिकोने में फ़ोल्ड कर लिया है और फोल्ड कर लेने के बाद हमें कमर के लिए निशान लगाना है। तो कमर के लिए निशान लगाने के लिए हमें हिप के मेज़रमेंट्स की ज़रूरत होगी। तो यहाँ पर मेरे मेज़रमेंट्स के अकॉर्डिंग हिप है 26 इंच। तो 26 का हमें चौथाई भाग लेना है। तो इस तरह से इंची टेप को हम 4 पार्ट्स में डिवाइड कर लेंगे। तो 26 को 4 से डिवाइड करने पे आता है मेरा 6.5 इंच। तो 6.5 इंच में हमें हाफ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन का ले लेना है, यानी कि 7 इंच। तो 7 इंच पे हमें इस तरह से निशान लगा लेना है दोनों साइड। तो इंची टेप को इस तरह से हमें तिरछा रखना है और दोनों साइड हमें 7 इंच पर निशान लगाना है। और अब हम ऊपर से कपड़े को नाप कर देखेंगे कि ये निशान हमारा कहाँ पे आ रहा है। तो ये निशान मेरा करीब 9 इंच पे आ रहा है। तो हर 9-9 इंच पे हमें निशान लगाते जाना है और अब इसके बाद इन सभी निशानों को मिला लेंगे। निशानों को मिला लेने के बाद अब हमें आसन के लिए निशान लगाना है। तो आसन का निशान लगाने के लिए भी हमें हिप की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पर हिप है हमारी 26 इंच। तो 26 का हमें 1/3 हिस्सा लेना है। तो 26 को हम 3 से डिवाइड कर लेंगे। तो 3 से डिवाइड करने पे आता है मेरा करीब पौने नौ इंच। तो यहाँ पर हम पूरा का पूरा 9 इंच रख लेंगे और 1 इंच हमें बेल्ट के लिए ऊपर छोड़ना है कमर के निशान से। और यहाँ पर 9 इंच पर मैंने निशान लगा लिया है। और निशान लगाने के बाद इसी निशान से आगे की तरफ 1.5 इंच पर एक निशान लगा लेंगे। और इस निशान को अब हमें ऊपर कमर वाले निशान से इस तरह से सीधा सीधा ड्रॉ करना है। और अब यहाँ से हमें हल्की सी आसन की कर्व शेप देनी है। तो इस तरह से हमें हल्की सी गोलाई दे देंगे। तो ये मेरा आसन का निशान भी लग चुका है। अब इसके बाद हम लंबाई का निशान लगाएंगे। तो यहाँ पर ये मेरा अस्तर का फैब्रिक है। तो 1 इंच हमें ऊपर की तरफ रखना है इंची टेप को कमर से। और यहाँ पर मेरी लंबाई है 30 इंच। तो अस्तर की लंबाई हमें कम से कम 2-2.5 इंच कम रखनी है। तो यहाँ पर मैंने 28 इंच पर निशान लगाना है। और इसी तरह से इंची टेप को हमें कमर के निशान से 1 इंच ऊपर रखना है और हर 28 इंच पर इस तरह से निशान लगाते हुए जाएंगे। तो यहाँ पर इस तरह से मैंने निशान लगा लिया है। अब इन सभी निशानों को मिला लेंगे। तो यहाँ पर इस तरह से मैंने निशान को मिला लिया है। अब इसके बाद हम इसकी cutting कर लेंगे।
और यहाँ पर इस तरह से मैंने अस्तर की कटिंग कर ली है। अब सेम इसी तरह से हमें अपने जॉर्जेट के फैब्रिक को भी तिकोने में फोल्ड कर लिया है। तो यहाँ पर मैं इंची टेप से इसकी लंबाई नाप कर दिखा देती हूँ। तो इंची टेप से नापने के बाद ये मेरा चालीस इंच आ रहा है, यानी कि करीब दो मीटर कपड़ा यहाँ पर मैंने यूज़ किया है। अब इसके बाद जो हमने अस्तर की कटिंग करी थी, उसे हम इस कपड़े के ऊपर रख लेंगे। तो इस तरह से हमें अस्तर को रख लेना है और ऊपर से हमें इसका निशान लगा लेना है। अब इसके बाद हम इसकी लंबाई का निशान लगा लेंगे। तो यहाँ पर जो मेरे प्लाजो की लंबाई थी, वो थी तीस इंच। तो यहाँ पर हमें एक इंच एक्स्ट्रा मार्जिन का रखना है और इकतीस इंच पर यहाँ पर मैंने निशान लगा लिया है। और इसी तरह से इकतीस इंच पर हम निशान लगाते हुए जाएंगे। तो यहाँ पर मैंने सभी निशानों को लगा लिया है। अब इसके बाद इनको मिला लेना है और निशानों को मिला लेने के बाद इसकी भी हमें सेम अस्तर की तरह से कटिंग कर लेनी है। तो यहाँ पर मेरे दोनों फैब्रिक की कटिंग हो गई है। अब इसके बाद हम इसकी stitching करेंगे। तो सबसे पहले हम अस्तर वाले पार्ट में आसन को स्टिच करेंगे। तो कपड़े की दोनों सीधी वाली साइड को मैंने एक दूसरे के ऊपर रख लिया है और यहाँ पर मैं आसन को स्टिच करूँगी। तो इस तरह से मैंने एक सिलाई लगा ली है। अब इस पर हमें डबल सिलाई लगानी है और इस तरह से एक आसन को स्टिच कर लिया है। सेम इसी तरह से हमें दूसरे वाले आसन को भी स्टिच कर लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने दोनों आसन को स्टिच कर लिया है। अब सेम इसी तरह से हमें जॉर्जेट वाले आसन को भी स्टिच कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने जॉर्जेट फैब्रिक के आसन को भी स्टिच कर लिया है। उसके बाद हमें दोनों फैब्रिक को सीधी साइड टर्न कर लेना है और सीधी साइड टर्न कर लेने के बाद हमें दोनों के कमर को जॉइंट करना है। तो इस तरह से हमें अस्तर को अंदर की तरफ डालना है मेन फैब्रिक के, और जो दोनों आसन वाला हमारा हिस्सा है उनको हमें एक साथ रखना है और वहीं से हम सिलाई लगाना शुरू करेंगे। तो यहाँ पर हमें करीब हाफ इंच का मार्जिन रखते हुए एक रफ सिलाई लगानी है।
और हमें कपड़े को स्ट्रेच बिल्कुल भी नहीं करना है। तो यहाँ पर मैंने एक सिलाई लगा ली है। और अब इसके बाद हमें कपड़े को उल्टी साइड टर्न कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने कपड़े को उल्टी साइड टर्न कर लिया है। अब इसके बाद हम दोनों पैरों की तरफ सिलाई लगाएंगे। तो सबसे पहले हम जॉर्जेट फैब्रिक पे सिलाई लगाएंगे। तो इस तरह से दोनों जॉर्जेट फैब्रिक को हमें एक साथ रख लेना है और दोनों आसन वाला जो हमारा हिस्सा है उसको इकट्ठे रख लेना है हमें। और आसन की तरफ से अब हम सिलाई लगाना शुरू करेंगे। तो यहीं से हमें हाफ इंच के मार्जिन से सिलाई लगानी शुरू करनी है। इस तरह से मैंने यहाँ पर एक सिलाई लगा ली है। अब इसके बाद इस पर मैं डबल सिलाई लगा रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने इस पर सिलाई लगा ली है। अब इसके बाद अस्तर पे भी इसी तरह से हमें सिलाई लगा लेनी है। तो यहाँ पर मैंने इस पर एक सिलाई लगा ली है। आपको इस पर डबल सिलाई सेम इसी तरह से लगा लेना है। अब इसके बाद हमें अपने plazo में इलास्टिक की पट्टी लगानी है। तो सबसे पहले हम कमर का राउंड नाप कर देख लेंगे। तो इस तरह से आसन वाली साइड से हमें कमर का राउंड नापना है। तो यहाँ पर जो मेरे plazo का जो कमर का राउंड है वो करीब पौने तीस इंच के करीब आ रहा है। तो यहाँ पर हमें एक पट्टी ले लेनी है। तो इस पट्टी की जो चौड़ाई है वो है मेरी चार इंच और इसकी जो लंबाई है मैंने डबल फोल्ड में ली है। तो डबल फोल्ड में नापने के बाद ये मेरा करीब साढ़े पंद्रह इंच आ रहा है, यानी कि सिंगल में ये इकतीस इंच होगा। अब इसके बाद जो हमारी plazo की उल्टी वाली साइड है वो हमें ले लेनी है। तो यहाँ पर मैंने उल्टी वाली साइड रखी है और जो हमारी पट्टी की सीधी वाली साइड है उसको हमें इसके ऊपर रखना है। तो इस तरह से करीब एक इंच कपड़ा मैंने छोड़ दिया है यहाँ पर सिलाई के लिए। और अब इसके बाद हाफ इंच का दबाव देते हुए हमें पूरे कमर के राउंड पर इस पट्टी को स्टिच कर लेना है।
तो इसी तरह से आपको पूरी पट्टी पे सिलाई लगा लेनी है और सिलाई लगाने के बाद यहाँ पर जो मेरा फैब्रिक यहाँ पर मैंने एक इंच का छोड़ा था सिलाई के लिए, उसके ऊपर हमें सिलाई लगानी है। तो यहाँ पर इस तरह से मैंने सिलाई लगा ली है और जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है हमारा उसे हम कट करके अलग कर लेंगे। और अब इसके बाद इस पट्टी को हमें फोल्ड करना है। तो इस तरह से जो हमारा कपड़ा है सिलाई वाला उसे ऊपर की साइड रखेंगे और ये जो हमारी पट्टी है इसे हम अंदर की साइड इस तरह से फोल्ड करेंगे। तो यहाँ पर आपको अपने इलास्टिक की चौड़ाई के अकॉर्डिंग पट्टी को रखना है। तो यहाँ पर मैं एक इंच की इलास्टिक यूज़ कर रही हूँ, इसलिए यहाँ पर मैंने पट्टी को एक इंच के करीब रखा है। तो यहाँ पर मैंने सिलाई लगा ली है और इलास्टिक डालने के लिए यहाँ पर मैंने एक इंच का गैप रखा है। और इसके बाद इसमें हम इलास्टिक लगाएंगे। तो इलास्टिक की लंबाई हमें अपनी हिप के अकॉर्डिंग लेनी है। तो यहाँ पर हमें इलास्टिक अपने हिप के अकॉर्डिंग रखनी है। तो यहाँ पर हिप है हमारी छब्बीस इंच, तो छब्बीस का हमें दो तिहाई हिस्सा कर लेना है। तो छब्बीस का दो तिहाई हिस्सा होता है साढ़े सत्रह इंच, जिसमें हमें एक इंच एक्स्ट्रा मार्जिन का रखना है और साढ़े अठारह इंच की हम इलास्टिक कट कर लेंगे। और इलास्टिक को कट करने के बाद सेफ्टी पिन की हेल्प से हमें इलास्टिक को बेल्ट वाले हिस्से में डालना है। तो यहाँ पर मैंने इस तरह से इलास्टिक को बेल्ट वाले हिस्से में डाल लिया है। और अब इसके बाद हमें दोनों इलास्टिक को एक दूसरे के ऊपर रखते हुए सिलाई लगानी है इस पर। और सिलाई लगाने के बाद जो एक इंच का कपड़ा हमें इलास्टिक के लिए छोड़ा था इस पर भी सिलाई लगा लेंगे। और अब इसके बाद हमें इलास्टिक के ऊपर सिलाई लगानी है। तो इलास्टिक को इस तरह से हमें दोनों तरफ से खींचते हुए इस पर सिलाई लगानी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कितनी फिनिशिंग के साथ हमारा इलास्टिक के ऊपर सिलाई लग गई है। अब इलास्टिक पे सिलाई लगाने के बाद हमें अपनी मोरी को भी फोल्ड कर लेना है। तो मोरी को फोल्ड करने का तरीका मैंने अपनी काफ़ी वीडियोस में आपको बताया हुआ है। सबसे पहले यहाँ पर हम कपड़े को एक बार फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे और फिर से हमें इसको फोल्ड करके एक सिलाई और लगानी है। आप चाहे तो इस पर पीको भी करा सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने दोनों मोरी को फोल्ड करके सिलाई लगा ली है और अस्तर को भी मैंने अंदर से फोल्ड कर लिया है। और यहाँ पर मेरी प्लाजो बनके कंप्लीट हो चुकी है। उम्मीद करती हूँ आपको आज की मेरी वीडियो पसंद आई हो। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.